नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और बहुत लोगों का ये कमेंट था कि सर किस subject से कितना question आया था NTPC CBT 2 में, वो थोड़ा बता देते हैं। तो आज हम इसी पे बात करने वाले, मैंने पूरा लिखा है जो भी एग्ज़ाम हुआ है सबका। और जनरली सब में कॉमन था कि जिस Topic से आसान प्रश्न आ रहे थे, हाँ सभी में आसान आ रहा था, जिसमें हार्ड आ रहा था सब में हार्ड आ रहा था। तो मैंने सबका लिख लिया है। इस वीडियो में मेनली हम Gk का बात करेंगे, अगर math भी इंक्लूड करेंगे तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए बस हम Gk की बात करेंगे। और संभवतः ये आपका 2 3 5 में तो 100% काम करेगा, और जो आगे ग्रुप डी होगा अगर वो टीसीएस लेता है तो फिर उसमें भी संभवतः हेल्प कर पड़ जाएगा, क्योंकि अगर आप सीजीएल का एग्ज़ाम देखे होगे तो वैसा ही पैटर्न लगभग था इसका। question पेपर कहिएगा तो कल आंसर शीट आएगा, कल मिल ही जाएगा question पेपर भी। तो अभी देख लेते हैं हिस्ट्री में अगर हम बात करें तो हर एक शिफ्ट में संभवतः 5 से 6 प्रश्न आ रहे थे हिस्ट्री से। हिस्ट्री में आपको 3 question ऐसे मिलेंगे, 2 या 3 question जो आसान थे। आसान में किस टाइप का हुआ था, जैसे चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट का कुछ हम एग्जाम्पल दिखा रहे हैं आपको, भगवान विष्णु के अवतार कितने थे, ये सब कुछ हुआ आसान प्रश्न। सेकंड शिफ्ट में भी 2-3 आसान थे, जैसे अष्टाध्यायी के लेखक कौन हो गए, या फिर गांधी इरविन समझौता कब हुआ, ये सब हिस्ट्री का आसान ही प्रश्न हुआ। तो हिस्ट्री में जो 5 से 6 प्रश्न थे उसमें 2 से 3 प्रश्न जो थे वो आसान थे, 2 से 3 प्रश्न डिफिकल्ट थे। डिफिकल्ट हमेशा Gk में यही होता है कि अगर आपको आता है तो आसान लगेगा, नहीं आता डिफिकल्ट लगेगा। जैसे कि शिव के पुत्र कार्तिक पर जो लिखा गया पुस्तक था कालिदास का, वो कौन सा पुस्तक था, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है, हालांकि जिनको पता होगा वो आसान ही होगा। तो और जैसे इसमें था इंग्लिश फैक्ट्री जो था हुगली में, ये कब लगाया गया था, तो 1651, ये थोड़ा डिफिकल्ट था। अब हम बात करते हैं ज्योग्राफी में, तो ज्योग्राफी में फर्स्ट शिफ्ट में काफ़ी प्रश्न आया हुआ था, काफ़ी मतलब कम प्रश्न आया था, सेकंड शिफ्ट में अधिक आया हुआ था, फिर भी 2 से 3 प्रश्न जो है ज्योग्राफी का आया हुआ था। और हमको ज्योग्राफी का प्रश्न जो था ना वो कंफ्यूजिंग लगा, मतलब था आसान ही, पर अगर आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर नहीं है, आप सही से उसको नहीं देखे होगे तो आपको वहाँ पे दिक्कत लगेगा। जैसे हम प्रश्न पढ़ते हैं, नेपाल से कौन सी नदी निकलती है, और ऑप्शन काफ़ी डिफिकल्ट था, जैसे कि हालांकि ब्रह्मपुत्र और सिंधु तो छाट सकते थे, गंगा नदी और रिश्ता एक नदी था, रिप्ता या रिश्ता कुछ ऐसा था, तो वो नदी था, तो थोड़ा वो कंफ्यूजिंग था। साथ ही पड़ोसी देश कौन सा है, छोटा नेपाल या भूटान में कंफ्यूजन था बहुत लोगों को। भारत में काली मिट्टी का विस्तार कहाँ मिलता है, हालांकि ये प्रश्न आसान था। तो ज्योग्राफी में जो था प्रश्न आसान ही था, पर कंफ्यूजिंग टाइप का प्रश्न था, ऑप्शन मतलब उसका डिफिकल्ट कर दिया गया था दोनों शिफ्ट में। अब बात करते हैं art and culture. Art and culture से बहुत अधिक प्रश्न आए थे, दोनों शिफ्ट में 6 से 7 प्रश्न आए थे, लेवल 4 वाले में भी और लेवल 6 वाले में भी। अच्छा, बहुत लोगों का ये कमेंट था कि लेवल 6 है तो हार्ड तो रहेगा ही। मेरे भाई ऐसा नहीं, पत्र देखो तो आपको लग जाएगा कि ऐसा कोई बात नहीं था, सबका लेवल एक ही जैसा था। मुझे तो लेवल 4 का और अधिक ही हार्ड लगा, तो वो डिपेंड करता है, किसी को आसान लगा होगा, किसी को कठिन लगा होगा। तो लेवल 4 का भी ऐसा ही था, तो इसलिए ये मत सोचना कि मेरा लेवल 2 में है तो ये आसान आ जाएगा, ऐसा नहीं होगा। तो आर्ट एंड कल्चर से 5 प्रश्न आए हुए थे, जिसमें 2 तो था फेस्टिवल से कि ये फेस्टिवल किस राज्य में होना है, और म्यूजिक से एक प्रश्न था, डांसर से एक प्रश्न था, और एक जनजाति इस टाइप से था। भाषा और जनजाति अलग अलग Topic में मेनली आपको जो संगीत और जो डांसर होता है ना, उससे दोनों शिफ्ट में एक एक प्रश्न थे। तो डांस ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि सीजीएल में भी डांस से प्रश्न आया हुआ था, और डांस ये नहीं कथकली वाला डांस नहीं, डिफिकल्ट डांस वाला, ठीक है ना, वो आपको याद करना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स से दोनों शिफ्ट में तीन प्रश्न थे, जिसमें एक प्रश्न आसान था और दो पूरा इकोनॉमिक टर्म वाला question था जो आपको पता होना चाहिए। तो फुल फॉर्म वाला जो एक एक प्रश्न था वो आसान था, लेकिन जो सिंपल वैसे वाला था वो डिफिकल्ट था। जो इकोनॉमिक पूरा उनको जिनका अच्छे से पकड़ होगा वो सही कर पाएंगे उसको। तो इकोनॉमिक से तीन प्रश्न आए थे। इन्वायरमेंट से दो प्रश्न आए हुए थे दोनों शिफ्ट में, और वो अगर अगर आपको इस पर याद है, एक एक प्रश्न आसान था, जैसे कि परंपरागत स्रोत क्या होता है, रिन्यूएबल एनर्जी क्या होता है, मतलब उसमें ऑप्शन में इसमें से कौन सा रिन्यूएबल एनर्जी ऐसा प्रश्न आया हुआ था। और एक दो इस भी वाला था कि इसका स्थापना कब हुआ था, जैसे पॉल्यूशन बोर्ड जो है, सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड, उसका स्थापना कब हुआ था। तो इस टाइप का अगर आपको याद है तो आप बना पाते। तो दो प्रश्न आए थे, एक तो आसान था, एक इसका डिफिकल्ट कह सकते हैं, स्टैटिक टाइप का था। पॉलिटी का भी कम प्रश्न नहीं था, चार से पाँच प्रश्न आए थे दोनों दोनों शिफ्ट में। तो उसमें दो प्रश्न आपको आसान लगते, दो प्रश्न हार्ड लगता। जैसे आसान प्रश्न क्या सब था, मौलिक अधिकार से प्रश्न आया हुआ था कि मतलब रीट से संबंधित कि ये किस रीट के अंतर्गत आएगा, तो ये आसानी हो गया। ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन कब हुआ था, ये एक हार्ड प्रश्न हो गया। फिर अगर आसान प्रश्न कहे तो तीन सौ बावन अनुच्छेद किससे संबंधित है, आसान हो गया। और एक सौ बिरासी अनुच्छेद क्या है, ये हार्ड हो गया। तो अनुच्छेद भी दो दो था, तो एक डिफिकल्ट था, एक आसान था। तो हर सेट में ऐसा दिया गया है कि कुछ प्रश्न आपको आसान मिलेंगे, कुछ प्रश्न हार्ड मिलेंगे। तो पॉलिटी तक हो गया। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर। करंट अफेयर का दोनों शिफ्ट में संभवतः ग्यारह से बारह प्रश्न दोनों शिफ्ट में आए हैं, और करंट में भी चार से पाँच प्रश्न आपको ठीक ठाक, मतलब एक जो लगातार पढ़े होंगे वो बना पाएंगे, और पाँच से छः प्रश्न काफ़ी डिफिकल्ट थे। मतलब डिफिकल्ट इस सेंस में था कि बहुत पुराना, जैसे पूछा गया था अड़सठवां ग्रैंड मास्टर कौन बना है, अभी बहत्तरवां ग्रैंड मास्टर चल रहा है, मतलब जो बन गया है। तो प्रश्न पुराने थे इसलिए डिफिकल्ट था। ये जो एक प्रश्न था कि मुंबई में जेल म्यूजियम बना है, ये बहुत पुराना है, मई दो हज़ार इक्कीस में था। तो मैं कई बार वीडियो में बोल चुका हूँ, जैसे निसार का बोल चुका हूँ कई बार, वैसे ही ये मैं बहुत बार बोला हूँ। तो करंट में काफ़ी प्रश्न था, ग्यारह से बारह प्रश्न था, भले ही लोग कह रहे हैं कि नहीं चार से पाँच प्रश्न था, मैं भी कहा हुआ था, लेकिन ग्यारह से बारह प्रश्न जो है वो एसपीडी से, उसमें अगर हम कहें या एसपीडी एडुटेरिया जो भी करंट का बुक आता है प्लेटफॉर्म, उससे अगर कहो तो ग्यारह में से कम से कम सात से आठ प्रश्न मिल जाते थे। तो जो डीपली पढ़ा होगा उनसे मिलेगा, क्योंकि जैसे मान लो इंडेक्स हम पूछते हैं, एच डी I index में टॉप पे कौन था, तो जनरली लोग भारत का याद करते हैं या फिर जो कौन जारी करता है वो याद करते हैं, टॉप पे कौन है मेनली नहीं याद किया जाता है, क्योंकि पता ही नहीं था कि उसको भी याद करना पूछा नहीं जाता था। तो उसको भी पूछ दिया गया है तब वो भी याद करना पड़ेगा। तो लेकिन बुक में तो दिया गया था, तो उसको हम बुक का भी अब दोष नहीं देंगे। प्राणवायु जो डीआरडीओ और इसके द्वारा भाभा इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया गया था, तो वो प्रश्न आया हुआ था। मतलब करंट आपको थोड़ा डीपली पढ़ना पड़ेगा, जो भी Topic पढ़ते हैं उसको डीपली पढ़ना पड़ेगा।
आगे आप बात करते हैं मिसलेनियस से, तो हालांकि मैं Topic वाइज कर दिया इसलिए मिसलेनियस से अधिक प्रश्न इसमें बचेगा नहीं। मिसलेनियस से दो से तीन प्रश्न आ रहे थे। मैंने मिसलेनियस में क्या सब रखा है जैसे बताता हूँ। भारत में प्रथम रेल कोच फैक्ट्री, तो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ये मतलब आसान था। न्यूक्लियर पावर कितना है ये मैं कुछ दिन पहले पढ़ा था इसलिए मुझे आसान लगा, नहीं तो किन्हीं किन्हीं को हार्ड लगा होगा। न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है ना वो बाईस है और प्लांट एक सात है। सात के अंदर जैसे होता है ना एक प्लांट हुआ उसके अंतर्गत सात आठ रिएक्टर होता है, ठीक है ना, किसी में दो रिएक्टर है तो ऐसे ही सात है और रिएक्टर का नंबर बाईस है। तो ऐसे प्रश्न आए थे। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस सदी में बना हुआ था, टाटा एयरलाइन की शुरुआत कब हुई, तो ये सब एक हो गया मिसलेनियस टाइप का प्रश्न, दो से तीन हर एक शिफ्ट में आया हुआ था। साइंस के पाँच से छः प्रश्न आए थे और साइंस का प्रश्न संभवतः आसान था। पीरियडिक टेबल से दोनों शिफ्ट में एक प्रश्न आए हुए थे तो वो आसान नहीं कह सकते, जिनका पीरियडिक टेबल ठीक था उन्हीं को ये प्रश्न बना होगा। और बस उससे प्रश्न थोड़ा हार्ड था जो आ, क्या कहते हैं उसको पीरियडिक टेबल से, नहीं तो साइंस का प्रश्न इसमें डिफ़िकल्ट नहीं था, आसान ही था। हाँ, एक दो प्रश्न तो आसान, मतलब जैसे एक शिफ्ट में ये आ गया था कि चावल की भूसी से तेल जो निकाला जाता है उसमें किस एंजाइम का प्रयोग किया जाता है, तो ये जिस शिफ्ट में आया था इसका हार्ड था, नहीं तो मैं चारों शिफ्ट का साइंस का प्रश्न देखा हूँ, वो आसान आसान ही प्रश्न था, वो डिफिकल्ट नहीं था। तो साइंस का ये हो गया। कंप्यूटर में अगर बात करें तो कंप्यूटर में डिफ़िकल्ट कह सकते हैं, फुल फॉर्म जैसे यूएसबी का था तो वो आसान कह सकते हैं, लेकिन एफटीपी का काम क्या है तो वो डिफ़िकल्ट प्रश्न हो गया। तो कंप्यूटर से दो प्रश्न आ रहे थे, एक आप कह सकते हो उसमें आसान था और एक डिफिकल्ट था। मतलब अगर आप ओवरऑल Gk की बात करो तो वही घूम फिर के आता है कि अगर पचास प्रश्न है तो आप बीस से पच्चीस प्रश्न बना सकते थे। बीस से पच्चीस प्रश्न हार्ड है। सबसे अधिक प्रश्न किससे आए थे तो कंप्यूटर से आ रहे थे, साइंस से आ रहा था। और अगर बात करें आर्ट एंड कल्चर पढ़ना पड़ेगा, पॉलिटी पढ़ना पड़ेगा और हिस्ट्री। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अधिक question किस किस से आया तो हिस्ट्री देख लीजिएगा, पाँच से छः प्रश्न आया हुआ है। आर्ट एंड कल्चर इससे भी पाँच से छः प्रश्न आया हुआ है। पॉलिटी से तीन से चार प्रश्न आया हुआ है। इकोनॉमिक्स से तीन प्रश्न, करंट अफेयर से ग्यारह से बारह प्रश्न आया हुआ है और साइंस से पाँच से छः प्रश्न आया हुआ है। इसका प्रश्न का नंबर अधिक है और सब में से दो या तीन प्रश्न आया हुआ है। तो अपने अकॉर्डिंग तैयारी कर लीजिएगा। math का हम अगले वीडियो में बना देंगे और अगर कल question आ गया तो मेरे पास संभवतः आ जाएगा, या लेकिन नहीं अगर आया तो आप लोग में से किसी को भेज दीजिएगा ताकि हम सब तक दिखा सकें कि कौन कौन सा question आया हुआ था। तो question से क्लियर ही हो जाएगा किस लेवल का question था। तो आप इसके अकॉर्डिंग जरूर पढ़िएगा। math का अगले वीडियो में हम बना देंगे। तो यहाँ इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।